आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे, बहुत मस्त होंगे और जहां भी हैं वहां मज़े कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास फोर्थ में यानी कक्षा चार में ईवीएस यानी पर्यावरण अध्ययन के अध्याय 9 की यानी चैप्टर 9 की, जिसका नाम है बदलते परिवार। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि बदलते परिवार में कैसे परिवार बदलते हैं। यहाँ पर लिखा है, यहाँ निम्मी, सेरिंग और नाजली के परिवारों के कुछ चित्र दिए गए हैं। चित्रों को देखो और चर्चा करो। सबसे पहले लिखा है नन्हा मेहमान। निम्मी का परिवार बहुत खुश है, उसके यहाँ नन्ही सी छोटी बहन आई है। आप देख सकते हैं चित्र में जिसकी छोटी बहन आई है वो है निम्मी, है ना। अब आगे लिखा है कि निम्मी के परिवार में छोटी बहन के जन्म से पहले कौन-कौन थे। तो चित्र को देखिए, चित्र को देखकर हम बता सकते हैं। निम्मी के दादा दादी, पापा मम्मी और निम्मी के चाचा दिखाई दे रहे हैं और निम्मी, है ना। ठीक है। आगे लिखा है, इस परिवार में कुल मिलाकर कितने लोग हैं? तो कुल मिलाकर इस परिवार में छह लोग हैं, है ना। लेकिन अब क्या हो गया है, निम्मी की छोटी बहन भी आ गई है, तो उसके बाद में कुल सात लोग हो गए हैं। अब हमारे सामने है, बताओ छोटी बहन के आने से निम्मी के सभी घर वालों के जीवन में क्या-क्या बदलाव आएंगे। जैसे अब निम्मी अपना दिन कैसे बिताएगी। देखिए, अब निम्मी की छोटी बहन आ गई है, तो अब निम्मी अपनी छोटी बहन के साथ अपना समय बिताएगी, ज़्यादा से ज़्यादा खेलते हुए, मस्ती करते हुए। माँ अब क्या-क्या नए काम करेगी? तो अब छोटी बच्ची की देखभाल का नया काम माँ के ज़िम्मे आ गया है, है ना। तो माँ अब अपनी छोटी बच्ची की देखभाल करेगी। इसके बाद पिताजी, दादी और चाचा के दिन भर के कामों में निम्मी की नई बहन के आने से बदलाव हो जाएंगे। क्या तुम बता सकते हो कैसे? देखिए, दादाजी, पिताजी और चाचा, इनके दिन भर के कार्यों में जो छोटी बहन है उसके साथ खेलना शामिल हो गया, उसकी देखभाल करना, इस प्रकार के बदलाव देखने को मिलेंगे। इसके बाद है, क्या तुम्हारे घर में या आस पड़ोस के किसी घर में बच्चे का जन्म हुआ है? फिर लिखा है कि घर में नन्हा बच्चा आने से कैसा लगता है, ये बताइए। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरे पड़ोस में एक बच्चे का जन्म हुआ है और घर में जब नन्हा बच्चा आ जाता है तो सभी उसके आने से बहुत खुश हो जाते हैं। इससे घर में क्या-क्या बदलाव आते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि घर में ना सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं। नए बच्चे के लालन पालन के लिए, उसकी देखभाल के लिए नई नई प्लानिंग्स, नई नई योजनाएं बनाते हैं, है ना। अब आगे लिखा है, तुम्हारे या किसी रिश्तेदार के घर में जो सबसे छोटा बच्चा है उसके बारे में कुछ बातें पता करो और लिखो, जैसे उसका जन्म कब हुआ, ये आप लिख सकते हैं, है ना, कि भाई दो हफ्ते पहले हुआ या दस दिन पहले हुआ, ऐसे। वह लड़की है या लड़का, ये भी आप लिख सकते हैं। फिर आगे लिखा है, तुम्हारा उससे क्या रिश्ता है, जो भी रिश्ता हो आप ज़रूर लिखिएगा। चाचा की बेटी, दीदी की बेटी, है ना, वगैरह वगैरह। उसका जन्म कहाँ हुआ वो भी आप लिखिएगा। वह शक्ल में किससे मिलता है या मिलती है, ये भी आप लिखिएगा। अक्सर ऐसा होता है ना कि छोटे बच्चों की शक्ल उनके माता-पिता के साथ मिलाई जाती है। उसकी आंखों का रंग कैसा है, क्या उसके दांत है, उसे खाने में क्या देते हैं, अभी उसकी लंबाई कितनी है, बच्चा दिन में कितनी देर सोता है, वह क्या-क्या आवाज़ें निकालता है और वह किसके पास ज़्यादा रहता है। ऐसे तमाम प्रश्नों के उत्तर आप दे सकते हैं। ठीक है ना? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इन प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से देंगे। इसके बाद में मैं आपको बताता हूँ आगे क्या लिखा है। बदली हो गई। सेरिंग के बाबा को उनके ऑफिस से चिट्ठी मिली। उसमें लिखा है कि उनको ऊंचा पद मिला है और अब उन्हें दूसरे शहर जाना है। सोचो, जब सेरिंग के बाबा ने अपने घर वालों को चिट्ठी दिखाई तो घर के अलग-अलग लोगों को कैसा लगा होगा, है ना? क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप जिस क्लास में पढ़ रहे हैं आपको अपने दोस्तों को छोड़ के दूसरे शहर जाना पड़ा, अपने पिताजी की या बाबा की नौकरी की वजह से? बाबा की बदली होने के कारण सेरिंग के परिवार में अब क्या बदल जाएगा, बताइए, क्या-क्या बदलाव आएंगे?
देखिए, मैं आपको बताता हूँ। अब वो लोग नए घर में जाने वाले हैं, है ना? सेरिंग के परिवार में से कौन-कौन उसके पापा के नए घर में रहेंगे? तो सेरिंग की माँ रहेगी, सेरिंग रहेगा, है ना, अपने पापा और उसके और इसके अलावा उसकी बहन। फिर लिखा है कि सेरिंग अब किस स्कूल में जाएगा? तो मैं आपको बता दूं कि वह अब जहां उसका उसके बाबा का ट्रांसफ़र हुआ है वहीं के किसी नए स्कूल में जाएगा, है ना। फिर लिखा है, क्या सेरिंग के दोस्त बदलेंगे? पुराने दोस्त तो रहेंगे और उसे कुछ नए दोस्त भी मिलेंगे, है ना। फिर लिखा है, क्या तुम्हारे परिवार में भी किसी को काम के कारण नई जगह जाना पड़ा था? तो मैं आपको बताऊं कि एक बार मेरे चाचा के काम के कारण हमें दिल्ली जाना पड़ा। आगे लिखा है, तुम्हें यह बदलाव कैसा लगा? तो इसका जवाब मैं ऐसा दे सकता हूं कि ये एक सामान्य सा बदल <clears throat> सॉरी मैं कह सकता हूं कि ये एक सामान्य था मेरे लिए बदलाव, है ना। हम लोग खुश भी थे क्योंकि हम लोगों को एक नई जगह देखने का अवसर प्राप्त होने वाला था, ठीक है। इसके बाद में लिखा है, क्या तुम्हारी कक्षा या स्कूल में भी दूसरी जगह से बच्चे आए हैं? यदि हाँ तो उनसे बातचीत करो। बिल्कुल आते हैं, है ना, और हम उनसे बातचीत भी करते रहते हैं। फिर आगे लिखा है, वे कहाँ से आए हैं? तो आप वो जहाँ से भी आए हैं उनका नाम यहाँ पर जगह का लिख दीजिएगा। फिर लिखा है, पहली जगह का स्कूल कैसा था? आप जब उनसे पूछेंगे तो वो आपको बताएंगे, है ना। तो ये आप उनसे लिखवाइएगा। फिर है, उन्हें यहाँ क्या-क्या नया लगा? जो जो नया लगा वो वो उनसे लिखवाइएगा। जैसे उन्हें आप जैसे नए नए दोस्त मिले होंगे, है ना। फिर आगे है, क्या उन्हें ये बदलाव अच्छा लगा? तो अगर उनके पास आप जैसे दोस्त हैं तो बदलाव तो अच्छा लगेगा ही, है ना। ये सब चीज़ें लिखिएगा। अब आगे लिखा है, शादी है। आज नाजली के यहाँ सब बहुत खुश हैं, उसके बड़े चचेरे भाई की शादी है। देखिए तो कितने सारे लोग दिख रहे हैं। अब बताओ, क्या इस शादी के कारण नाजली के परिवार में कुछ बदलाव होंगे और क्या-क्या बदलाव होंगे? तो देखो, जब शादी होगी तो नाजली के परिवार में एक नई मेंबर आ जाएगी, सदस्य आ जाएगी, है ना, नाजली की भाभी, है ना। फिर आगे हमसे पूछा है, तुम भी अपनी माँ, चाची या मामी से पता करो कि वे उनकी शादी से पहले कहाँ रहती थी।
ठीक है, तो देखिए, शादी के पहले अपने माँ पिताजी के घर वो रहती थी, है ना? आप पता करके लिख सकते हैं। अब समझिए, आगे लिखा है, तब उनके परिवार में कौन-कौन थे? तो उनके परिवार में उनके, उनकी बहनें, उनके भाई, उनके माता-पिता, दादा-दादी थे। आप भी उनसे पता करके लिख सकते हैं। फिर लिखा है, क्या तुम्हारे परिवार में भी किसी की नई-नई शादी हुई है? अगर हुई है तो किसकी? तो देखिए, मेरे परिवार में किसी की नई शादी नहीं हुई। अगर आपके परिवार में हुई है तो आप ज़रूर लिखिएगा। फिर आगे लिखा है, कक्षा के दोस्तों से बात करो और पता लगाओ कि उनके घर में शादी कैसे होती है। क्या कुछ खास खाना पकाया जाता है? क्या क्या? तो मैं आपको बताता हूँ। बहुत सारी नई नई तरह के पकवान पकाए जाते हैं, अलग अलग प्रकार की सब्जियाँ, मिठाइयाँ, है ना, हलवा, दाल, पुलाव, पूरी और भी बहुत कुछ, है ना। फिर है दूल्हा दुल्हन कैसे कपड़े पहनते हैं? तो दूल्हा, मैंने अक्सर दूल्हे को शेरवानी पहनते हुए देखा है और चूड़ीदार पैजामा पहनता है, पगड़ी भी पहनता है। और दुल्हन चुनरी, लहंगा, रेशम की कढ़ाई की गई ओढ़नी, ये सब पहनती है। ठीक है, आगे लिखा है, शादी के नाच गाने किस तरह के होते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि शादी के अवसर पर उस क्षेत्र में जैसे गीत गाए जाते हैं और आधुनिक मॉडर्न दोनों ही तरह के नाच गाने होते हैं। आप अपने अनुसार अपना उत्तर लिख सकते हैं। आगे है, तुम जब किसी शादी में गए थे उसमें तुमने क्या-क्या देखा? अपनी कॉपी में चित्र बनाकर बताओ। तो भाई ये काम तो आप ही कर सकते हैं, क्योंकि चित्र तो आप ही बहुत अच्छा बनाते हैं, है ना? तो ज़रूर बनाइएगा। कक्षा के और बच्चों के चित्र भी देखिएगा। हमने देखा कि निम्मी, सेरिंग और नाजली के परिवारों में अलग-अलग कारणों से बदलाव हुए। अब बदलाव के कारण हम लिखते हैं। निम्मी के परिवार में क्यों हुआ बदलाव? क्योंकि निम्मी के परिवार में उसकी छोटी बहन आ गई, है ना, उससे बदलाव हुआ। सेरिंग के परिवार में बदलाव क्यों हुआ? उसके बाबा नए शहर में बदली होने के कारण सबके साथ चले गए, इसलिए हुआ। फिर आगे लिखा है नाजली के परिवार में, तो नाजली के परिवार में उसके चचेरे भाई की शादी होने से उसकी भाभी आई और बदलाव हुआ।
क्या परिवारों में बदलाव कुछ और कारणों से भी हो सकते हैं? पता करो किन किन कारणों से। तो देखिए, मैं आपको बताता हूँ। जब परिवार के किसी सदस्य की नौकरी लग जाती है तब कुछ बदलाव हो जाते हैं। किसी सदस्य के आ, कोई नया सामान खरीदने जाता है बाहर तो हो जाते हैं, है ना? आ, या फिर आप कह लीजिए कि स्कूल में एडमिशन वगैरह कराना है आदि सब चीज़ों से। आगे लिखा है, तीन बड़े लोगों से बात करो, एक तुम्हारे परिवार से, एक तुम्हारे दोस्त के परिवार से और एक अपने पड़ोसी के परिवार से। उनसे नीचे दिए गए प्रश्न पूछो और तालिका में भरो। अब क्या प्रश्न दिए हैं तालिका में? आपका परिवार कितने सालों से यहाँ रह रहा है? तुम्हारा परिवार कितने सालों से रह रहा है वो भी लिखिएगा। दोस्त का परिवार कितने सालों से रह रहा है ये भी लिखिएगा। और आस पड़ोस के परिवार कितने सालों से रह रहे हैं ये भी यहाँ पर लिखिएगा। फिर आगे लिखा है, यहाँ आने से पहले आपका परिवार कहाँ रहता था? आप कुछ भी लिख सकते हैं जहाँ आपका परिवार रहता था। मान लीजिए आपका परिवार रहता था अमरावती, तो आप उसका नाम लिख दीजिएगा, है ना? ऐसे ही दोस्त का और आस पड़ोस की। फिर आज आपके परिवार में कितने लोग हैं वो लिखिएगा। दोस्त के परिवार में कितने हैं और आस पड़ोस में कितने हैं ये भी लिखिएगा। फिर ये लिखिएगा कि आपके परिवार में दस साल पहले कितने लोग थे, दोस्त के परिवार में कितने थे और आस पड़ोस में, ये भी लिखिएगा। इसके बाद लिखिएगा इन बदलावों से आपको कैसा लगता है, ये भी लिखिएगा, दोस्त के परिवार में भी और पड़ोसी में भी। फिर तकनीकी बदलाव के कारण आपको किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि नए शहर में शिफ्ट होना हो गया आदि, तो इसके बारे में भी आप जानकारी लिख सकते हैं। फिर आगे हमारे सामने लिखा है, मेरा परिवार कल, आज, कल, यानी बीते हुए कल, आज और आने वाला कल। तो चलिए पढ़ते हैं। सभी के परिवार किसी न किसी कारण से बदलते रहते हैं, है ना? देखें तुम्हारा परिवार भी बदला है कि नहीं। जब तुम्हारे दादी दादा या नानी नाना तुम्हारे जैसे छोटे थे तब भी क्या तुम्हारा परिवार वैसा ही था जैसा आज है? तो इसका जवाब हम ये देंगे कि नहीं, बदलाव हुए हैं। याद है कक्षा तीन में तुमने सीतम्मा के परिवार के पेड़ का चित्र देखा था? तुमने अपने परिवार के पेड़ का चित्र भी बनाया था, है ना? तो चलो फिर से परिवार का एक पेड़ बनाते हैं, आप ज़रूर बनाइएगा।
अपने दादा दादी या नाना नानी से पता करना कि जब वे तुम्हारी उम्र के थे तब उनके परिवार में कौन कौन थे। अपनी कॉपी में उनमें से किसी एक के बचपन के परिवार का पेड़ बनाना। क्या इस परिवार के पेड़ में तुम या तुम्हारे भाई बहन, माँ पिताजी कहीं दिखाई दे रहे हैं? अब तुम अपने आज के परिवार का पेड़ अपनी कॉपी में बनाओ। इस पेड़ में अब तुम कहाँ हो? आज तुम्हारे परिवार में कौन कौन है? तुम्हारे दादी दादा या नानी नाना कहाँ हैं? ये सब चीज़ें आप ज़रूर लिखिएगा, ठीक है ना? अब आगे बढ़ते हैं। बताओ, तुम्हारे आज के परिवार का पेड़ तुम्हारे दादा दादी नाना या नानी के बचपन के पेड़ से किस तरह से अलग है? ये तो आपको पेड़ बनाने के बाद ही पता चलेगा। आगे है स्कूल में वापसी। तुम कहाँ तक पढ़ाई करना चाहते हो? तो मैं तो डॉक्टरी की पढ़ाई तक करना चाहता हूँ पढ़ाई। इसके बाद लिखा है, तुम्हारे मम्मी पापा ने कहाँ तक पढ़ाई की है? तो मेरे मम्मी दो पापा दोनों ही ग्रेजुएट हैं। फिर लिखा है, तुम्हारी दादी या नानी को कहाँ तक पढ़ाई करने का मौका मिला था? तो उन लोगों ने बीए तक की पढ़ाई की थी। फिर आगे है, तुम्हारी दादी और नानी की शादी किस उम्र में हुई थी? तो मैं तुम्हें बता दूं कि जब वो पढ़ रही थी तब उनकी शादी हो गई। फिर लिखा है कि क्या तुमने किसी ऐसे कानून के बारे में सुना है जो लड़कियों और लड़कियों की लड़कों की कम से कम किस उम्र में शादी हो के बारे में बात करता है? तो हाँ, सुना है, है ना? मैंने सुना है कि कानून के अनुसार लड़कियों की शादी 21 वर्ष की उम्र में तथा लड़कों की शादी भी 21 से 23 वर्ष की उम्र में होनी चाहिए। बहुत सी ऐसी लड़कियां हैं जिनकी शादी 18 साल की आयु से पहले ही कर दी जाती है। इनमें से बहुत सी लड़कियों को तो स्कूल भी छोड़ना पड़ता है। रंगा रेड्डी जिले की सुशीला के समान ऐसी बहुत सी लड़कियों की सच्ची कहानियां हैं जिन्होंने फिर से स्कूल जाना शुरू कर दिया। सुशीला को आगे पढ़ने के लिए पंचायत की तरफ से भी मदद मिली। पंचायत का कहना था कि बच्चों के लिए खेलना और पढ़ना तो बहुत ज़रूरी है, उनकी बचपन में ही शादी नहीं करनी चाहिए। आंध्र प्रदेश में लोगों का एक समूह विशेष कैंप लगाता है। क्या आपको इसके बारे में पहले पता था? इस कैंप के द्वारा कम उम्र की शादीशुदा लड़कियों को फिर से स्कूल भेजने में मदद की जाती है। जगम्मा और चिट्टी कहती है, हम पढ़ना चाहती हैं और अपने पैरों पर खड़ी होना चाहती हैं। अब आगे लिखा है, पता करो और लिखो।
क्या तुम्हारे आसपास कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका स्कूल छूट गया है? बात करके पता करो कि क्या वे फिर से पढ़ना चाहते हैं। तो हाँ, कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका स्कूल छूट गया है और वो फिर से भी पढ़ना चाहते हैं। मैंने पता किया था। वे आजकल क्या कर रहे हैं? तो वो आजकल अलग-अलग तरह के काम करते हैं। क्या पिछले दिनों तुम्हारे घर में किसी की शादी हुई है? और अगर हुई है तो किसकी? तो मैं आपको बता दूं कि मेरे घर में पिछले दिनों कोई शादी नहीं हुई। आपके यहाँ हुई हो तो आप ज़रूर लिखिएगा। आगे लिखा है कि पता करो दूल्हा दुल्हन की उम्र क्या थी। अब जो भी हो, तेईस साल, छब्बीस साल, आप लिखिएगा। फिर आगे है उन्होंने किस तरह के कपड़े पहने हुए थे, दुल्हन ने भी और दूल्हे ने भी, ये सब भी आप यहाँ पर लिखिएगा। भोजन में क्या-क्या बनाया गया था ये भी आप लिखिएगा, है ना। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, है ना, और समझ में भी आया होगा। तो आप एक काम कीजिएगा, ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वे लोग भी देखें इस वीडियो को और समझ पाए इस जानकारी को। बाकी आपसे जल्द ही मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ, नए चैप्टर के साथ, नए वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।